आप मुझे से प्रशन पूछ सकते हैं तो चलिए मैं अभी आपको यही बात कह रहा था कि हम चोटी-चोटी समस्याओं से काफी परिशान हो जाते हैं तो पहले तो आपको मेरा प्रणाम शुबकामना है और आपकी और आपके बहुरानी की गैस भी जल्दी ठीक हो चीजों से निजात पा लेते हैं जैसे भाई नकाग गैस का और गैस का मैं पहले बता भी चुका हूं फिर भी मैं एक दो बातें और इसके साथ जोड़ देता हूं जैसे डाइजेशन के लिए चित्रकादी वटी और आरोग्य वरधने विटी यह खाने की बाद कुछ दिन लगातार ले लेते हैं तो पेट बहुत अच्छा रहता है जिन की आतू पर सुजन है आतू में सुजन होने से भी गैस बनती है तो पुनर्नवादी मंडूर दो दो गोली सुबैसाम खाली पेट खाले और पुनर्नवार इस्ट खाने के बाद पीले तो आतू की सुजन खतम हो जाती है जठागनी मंद रहती है तो कुमार या सव पीले उससे जठागनी अच्छी हो जाती है चार-चार चमज खाने के बाद पीले और वैसे आउलाले बरत दूस पीने से भी फेट बहुत अच्छा हो जाता है तो यह छोटी-छोटी उपाए हैं इनसे आप लाब उठा लेते हैं आप अच्छी हो जाते हैं